तो गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग वेबसाइट के क्रिटिकल एरर को ठीक करते हैं। जब, जब भी आप अपने वेबसाइट पे WordPress इंस्टॉल करोगे तो कई बार होता है क्या है कि आपके साइट पे ये ऑप्शन जो है आने लगेगा। जब भी आप साइट के रिलोड करोगे यहाँ पे आ जाएगा there has been a critical error on this website, मतलब आपके वेबसाइट में कुछ प्रॉब्लम्स है। तो इस केस में होता है क्या है कि कई बार क्या होता है कि अगर आप कहीं से प्लगइन्स जो है सो इंस्टॉल करते हो या फिर कहीं पे थीम आप इंस्टॉल करते हो तो वहाँ पे कुछ कोड एरर होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपके साइट में ये एरर आने लगता है। और कई बार जो है कोड की जो है सो प्रॉब्लम होती है, आप गलत कोड कर दोगे तो वहाँ पे जो है सो एरर आने लगता है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको साइट के अपने इसमें सी पैनल पे आ जाना है। सी पैनल या एच पैनल जहाँ भी आपका फाइल मैनेजर है वो फाइल मैनेजर जो है वो क्या करना है, ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मेरे केस में फाइल मैनेजर मेरा है यहाँ पे, ठीक है, मैं ओपन कर लेता हूँ फाइल मैनेजर। इसके आपको public underscore H T M L में आना है। एच टी एम एल में आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको जो है WordPress का पूरी फाइल दिख जाएगी। फाइल दिखने के बाद आपको जाना क्या है, डब्ल्यू पी कंटेंट के अंदर जाना है, जहाँ पर कि आपका थीम होगा, प्लगइन्स होगा, ठीक है। इस सेक्शन में आपको जाना है। तो आपको यहाँ पे देख लेना है कि थीम में कोई एक्स्ट्रा थीम तो नहीं लगा हुआ है। तो मेरे केस में क्या है, देखिए एक ही थीम लगा हुआ है जो कि इलेक्ट्रो थीम है। तो थीम में जो है प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो सकता क्योंकि एक ही थीम है। अगर यहाँ पे दो तीन थीम होता तो मैं सोच सकता था कि कोई और थीम जो है सो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा हो, या फिर थीम में ही अगर आपको प्रॉब्लम है तो हम इस थीम को क्या करेंगे, डिलीट कर देंगे। तो अभी हमारे केस में थीम में प्रॉब्लम नहीं है, प्लगइन्स में है तो प्लगइन्स में चलेंगे। देखिए प्लगइन्स में कितना सारा प्लगइन्स जो है हमारे पास है। अब इसमें से क्या है कि कोई एक जो है प्लगइन्स क्या कर रहा होगा, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा होगा, जिसकी वजह से ये सारा जो है सो क्या हो रहा है, जो है सो प्रॉब्लम फेस करने को हमें मिल रहा है, ठीक है, जिसके वजह से। तो जब भी आप यहाँ पे रिलोड करेंगे तो देखिए क्रिटिकल एरर आ जाएगा। तो एरर आने के बाद जो है यहाँ से सबसे पहले करना क्या है, आपको एक फोल्डर क्रिएट कर लेना है। फोल्डर, न्यू फोल्डर भी आप डाल सकते हो यहाँ पे, बाय डिफॉल्ट फोल्डर का नाम आप कुछ भी डाल देना, ठीक है। और फोल्डर कहाँ पे क्रिएट करना है आपको, प्लगइन्स वाले डब्ल्यू पी कंटेंट में जाना है आपको, फिर प्लगइन्स का सेक्शन खोलना है, प्लगइन्स वाला फोल्डर, उसके अंदर आपको एक फोल्डर क्रिएट करना है। न्यू फोल्डर कर ले, डिफॉल्ट कर ले, कुछ भी नाम उसका आप मेंशन कर देना। मेंशन करने के बाद जो है सो न्यू फोल्डर मैंने क्रिएट किया है, कहाँ गया फोल्डर, इसे क्रिएट कर लेते हैं न्यू फोल्डर। फाइल ऑलरेडी यहाँ पे है, न्यू फोल्डर सॉरी ये है। तो आप करना क्या है, आपको सबको सबसे पहले सेलेक्ट ऑल कर लेना है और आपको index dot P H P इसको रहने देना है, इसको डिसलेक्ट कर लेना आप। और जिस फोल्डर को आपको मूव करना है, जिस फोल्डर में आपको मूव करना है उसको आप डिसलेक्ट कर लेना और सबको जो है सेलेक्ट करके मूव वाले ऑप्शन पे चले जाना है आपको और यहाँ से न्यू फोल्डर जो आपने बनाया था उस फोल्डर का नाम मेंशन आप कर देना स्लैश डाल के, ताकि ये जितने भी प्लगइन्स है वो कहाँ मूव हो जाए आपके न्यू फोल्डर के अंदर, ठीक है। न्यू फोल्डर यहाँ से मूव फाइल कर दें। अब होगा क्या, जितना भी प्लगइन्स है वो कहाँ चला गया, वो चला गया आपका जो है न्यू फोल्डर के अंदर। अब wordpress से इसका जो है सो कनेक्शन खत्म हो चुका है। wordpress में जो प्लगइन्स होता है, प्लगइन्स क्या हो गया, अब ये सारा जो है वहां से डीएक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। डब्ल्यू पी कंटेंट खोलेंगे, प्लगइन्स वाले सेक्शन में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे बस एक दिख रहा है आपको न्यू फोल्डर, ठीक है, और इसके अंदर हमारा सारा प्लगइन्स पड़ा हुआ है। तो अब जो अगर हम वेबसाइट को रिलोड करेंगे तो हमारा साइट क्या होगा, खुल जाना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा साइट क्या हो चुका है, अब खुल गया है, मतलब ओपन हो चुका है। अब यहाँ से आप एडमिन पैनल भी खोलिएगा तो डब्ल्यू पी एडमिन डाल के एडमिन पैनल भी आपको यहाँ से खुल जाएगा। तब है क्या, इसमें आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा जो है सो, अ, प्लगइन्स हमारा जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो एक बार में हम क्या करेंगे, पांच प्लगइन्स को जो है एक्सपोर्ट करेंगे प्लगइन्स वाले सेक्शन में, ठीक है। यहाँ तक हम इसको क्या करते हैं, मूव कर देते हैं कहाँ पे, प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर, ठीक है। और अब हम इसको क्या करेंगे, फिर से रिफ्रेश करेंगे। तो देखिए अभी भी हमारा जो है सो वेबसाइट काम कर रहा है, मतलब हमारा जो है प्रॉब्लम अभी भी कहाँ पे है, एक बार हम बैक चलेंगे प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर, ठीक है। तो मतलब ये सारे प्लगइन्स हमारे सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। न्यू फोल्डर में जाएंगे, अब ये जो बचे हुए प्लगइन्स है इसमें प्रॉब्लम है, ठीक है। इस सारे प्लगइन्स को फिर से हम सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ तक हम इसको मूव कर देते हैं कहाँ पे, प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर, ठीक है। फिर से हम इसको रिफ्रेश करेंगे, अभी भी हमारा साइट सही काम कर रहा है। अब जो बचे हुए प्लगइन्स है इस दोनों को हम क्या करेंगे, मूव करेंगे कहाँ पे, प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर। और फिर हम एक बार जो है सो, तो अब यहाँ पे देखिए क्रिटिकल एरर फिर से आ गया, मतलब अभी जो हमने दो प्लगइन्स को मूव किया है उसमें से किसी एक जो है हमें क्या कर रहा है, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। मतलब जो अभी हमने किया था वो किया था मास ई कॉमर्स, ठीक है, और जो है सो वन क्लिक डेमो इम्पोर्टर। तो मास के जो है सो ई कॉमर्स ब्रांड, इसको हम मूव कर देते हैं फिर से कहाँ पे, न्यू फोल्डर के अंदर में, ठीक है। तो अब ये हमारा चला गया है न्यू फोल्डर के अंदर में। अब इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो फिर से हमारा साइट खुल गया। मतलब ये इस वाले प्लगइन्स को हमें क्या करना है, डिलीट करना है। तो मास ई कॉमर्स ब्रांड जो है ये ये जो प्लगइन्स है ये हमें प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, इसको हम क्या करेंगे यहाँ से डिलीट मार देंगे, ठीक है। अब बाकी बचे हमारे पास इतने सारे, तो इस तीन को भी हम क्या करते हैं यहाँ से मूव कर लेते हैं प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर।
और एक बार फिर से हम रिफ्रेश करते हैं। हो सकता है कि दूसरा भी एक और प्लगइन्स हो, वो भी हमें जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा हो, तो देख लेते हैं। अब यहाँ से चार बचा है, तो वू कॉमर्स है, डब्ल्यू पी लाइट है, ठीक है। मूव कर देते हैं, चलते हैं एक बार रिफ्रेश करते हैं, तो अभी भी हमारा साइट क्या है, ओपन हो रहा है। अब हम चलेंगे यहाँ से एक बार प्राइवेट विंडो ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे भी जो हम एक बार देख लेते हैं। तो अभी भी हमारा साइट क्या कर रहा है, सही से ही काम कर रहा है, मतलब हमारा जो है सो वर्किंग सक्सेसफुल हो रहा है। अब इस दोनों को हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, मूव करेंगे कहाँ पे, प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर, ठीक है। होम पे आ जाएंगे, अंडरस्कोर पे आ जाएंगे, public underscore H T M L के अंदर, डब्ल्यू पी के अंदर, कंटेंट के अंदर, प्लगइन्स के अंदर। प्लगइन्स के अंदर के आने के बाद जो है ये न्यू फोल्डर जो हमने बनाई थी इसको हम क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब इसका हमारे पास कोई काम नहीं है। एक बार साइट को हम रिफ्रेश करेंगे तो अभी भी हमारे पास क्रिटिकल एरर आ रहा है, मतलब कि ये दोनों जो है सो हमने क्या किया था लास्ट में जो है सो इसको, इसको हम क्या करते हैं, एक बार डिलीट कर देते हैं, इसको भी डिलीट कर देते हैं, और उससे पहले हमने वू कॉमर्स को मूव किया था तो वू कॉमर्स को भी डिलीट कर देते हैं और हम रिफ्रेश करेंगे तो हमारा साइट रन हो चुका है। बेसिकली करना क्या है आपको कि जो भी प्लगइन्स आपका जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है ना उसको आपको डिलीट कर देना है यहाँ से। सबसे पहले आपको सारे प्लगइन्स को मूव कर लेना है एक नए वाले फोल्डर के अंदर, जहां पर कि wordpress से प्लगइन्स का कनेक्शन जो है सो हट जाए। उसके बाद क्या होगा, वन बाय वन जो है आपको फोल्डर मूव करना है आपको प्लगइन्स वाले फोल्डर के अंदर, ताकि आपको ये आइडेंटिफाई हो जाए कि किस प्लगइन्स में जो है आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, कौन सा प्लगइन्स है जो कि आपके wordpress साइट को जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, जहां से कि आपका साइट एरर दे रहा है। तो उस प्लगइन्स को आइडेंटिफाई करके आपको क्या करना है, उसको जो है सो वहां से डिलीट करके हटा देना है। जैसे ही आप हटाएंगे तो आपका वेबसाइट क्या होगा, रन करना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे मेरे केस में क्या है, ये वेबसाइट हमारा रन करना स्टार्ट कर दिया है। तो थैंक यू गाइस, आज के इस वीडियोज में इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, नेक्स्ट वीडियोज में हम लोग कुछ और चीज़ों को कवर करेंगे। Thank you, thank you for watching.